हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले।
Hello students, welcome to economics class in my channel Gyan ki shakti. आज हम ले रहे हैं इकोनॉमिक्स में, अर्थशास्त्र में ये टॉपिक आर्थिक नियोजन। क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन को परिभाषित कीजिए, इसके मुख्य लक्षण बताइए, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में आर्थिक नियोजन के प्रमुख उद्देश्यों की चर्चा कीजिए। या ऐसे भी ये क्वेश्चन आ सकता है, भारत में आर्थिक नियोजन की प्रमुख उपलब्धियाँ एवं असफलताओं का विवेचन कीजिए। सबसे पहले हम जानें कि आर्थिक नियोजन क्या होता है, उसकी क्या परिभाषा है। आर्थिक नियोजन का अर्थ होता है योजना का आधार मनुष्य का विवेकपूर्ण व्यवहार है। आज जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, प्रत्येक चरण में, प्रत्येक दिशा में नियोजन अपनाया जाता है। जिस प्रकार एक व्यक्ति अपनी सफलता के लिए विभिन्न चरणों में योजनाबद्ध कार्यक्रम अपनाता है, ठीक उसी प्रकार एक राष्ट्र भी अपने सर्वांगीण विकास के लिए, सर्वांगीण का मतलब होता है समस्त विकास, यानी हर क्षेत्र में विकास हो, उसके लिए आर्थिक नियोजन को अपनाता है। आर्थिक नियोजन के अर्थ, स्वरूप एवं क्षेत्र के संबंध में सभी विद्वान एकमत नहीं हैं, अतः इसकी कोई एक सर्वमान्य परिभाषा देना कठिन है। आर्थिक नियोजन की जो परिभाषा है वह निम्नलिखित है। एच डी डिकन्स के अनुसार, एच डी डिकिंसन ने बताया है कि आर्थिक नियोजन से अभिप्राय महत्वपूर्ण आर्थिक मामलों में विस्तृत तथा संतुलित निर्णय लेना है। दूसरे शब्दों में क्या तथा कितना उत्पादित किया जाएगा तथा उसका वितरण किस प्रकार होगा, इन सभी प्रश्नों का उत्तर एक निर्धारक सत्ता द्वारा समस्त अर्थव्यवस्था को एक ही राष्ट्रीय आर्थिक इकाई मानते हुए तथा व्यापक सर्वेक्षण के आधार पर सचेत तथा विवेकपूर्ण निर्णय के द्वारा दिया जाता है। ये कहा है एच डी डिकिंसन ने। उसके बाद आते हैं डॉक्टर डाल्टन। उन्होंने बताया कि विस्तृत अर्थ में आर्थिक नियोजन से अभिप्राय कुछ व्यक्तियों द्वारा जिनके अधिकार में विशेष प्रसाधन हो, निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आर्थिक क्रिया का संचालन करना है। अब बहुत आ, सीधे से समझ लीजिए आर्थिक नियोजन क्या है। इकोनॉमिक प्लानिंग, इकोनॉमिक प्लानिंग आर्थिक नियोजन क्या होता है?
जैसे कि आप सभी के घरों में आपके जो पेरेंट्स हैं वो भी अपनी आय के अनुसार एक परिवार का पारिवारिक बजट बनाते हैं। कितनी आय है और कितने मदों पर हमें कितना खर्च करना है और ये सब खर्च करते हुए हमें मंथली या सालाना क्या सेविंग करनी है। तो उन्होंने एक प्लानिंग बनानी पड़ती है, अर्थात अपने रुपए पैसे का किस प्रकार से वो इस्तेमाल करेंगे, आय के अनुसार किस प्रकार से उसको खर्च करेंगे। और इस वर्ष उन्हें एक प्लानिंग बना लेते हैं कि इस वर्ष उन्हें अपना ये विकास करना है, ये काम करना है, अपना मकान बनाना है या कोई और ऑक्यूपेशन, कोई भी व्यवसाय जो वो शुरू करने जा रहे हैं ये करना है। तो इस प्रकार की एक प्लानिंग बना लेते हैं और उस प्लानिंग के आधार पर ही वो काम करते हैं। ठीक ऐसे ही हर देश में प्लानिंग बनती है, एक प्लानिंग कमीशन होता है, योजना आयोग होता है। और योजना आयोग जो जैसे कि आप पढ़ते हैं, फाइव ईयर्स प्लान्स पढ़ा आपने, पंचवर्षीय योजनाएँ हैं, पाँच वर्ष का एक प्लानिंग बन जाता है कि हमें कहाँ कहाँ कैसे खर्च करना है। ठीक वैसे ही वो बड़े स्केल पर होता है और छोटे छोटे स्केल पर भी जो भी हम काम करते हैं इन आवर फैमिली, अपने परिवार में भी या इन आवर स्कूल टू, अपने स्कूल में भी किस प्रकार से वहाँ पर जो स्कूल को चलाते हैं, जो एक मैनेजमेंट कमेटी होती है, वो किस प्रकार से उस कॉलेज में कैसे विकास कराती है, उसका भी एक प्लानिंग बनता है। तो देखिए, प्लानिंग के आधार पर ही कार्य होता है और प्लानिंग के आधार पर ही हमें उसका एक बजट तैयार करना पड़ता है कि इसमें कितना खर्च आएगा और कितना ये पैसा जो खर्च आने वाला है हमें कहाँ कहाँ से इसको लेना होगा। तो ये सारी एक योजना बनती है। आर्थिक नियोजन की विशेषताएँ या लक्षण क्या हैं, ये बहुत पूछा जाता है। उपयुक्त जो परिभाषा हैं, जो भी हमने पढ़ी हैं, जो इसका अर्थ पढ़ा है, उसके आधार पर इसकी कुछ विशेषताएँ हैं। सबसे पहला है आर्थिक संगठन एवं विकास। तो देखिए, नियोजन आर्थिक संगठन एवं विकास की एक समन्वित प्रणाली है। समन्वित का मतलब होता है सकल, सकल का मतलब होता है पूरा, अर्थात इंटीग्रेटेड वर्ड होता है इंग्लिश में ये, कि यानी नियोजन जो है वो आर्थिक संगठन एवं विकास की एक पूरी प्रणाली है। यानी जो भी, जिसका भी हम विकास करने जा रहे हैं, वो हमारी एक तहसील हो या हमारा एक ब्लॉक हो या हमारा एक डिस्ट्रिक्ट हो या प्रदेश हो, यानी उसमें कोई भी पहलू बचे ना, अर्थात सबका विकास होना चाहिए, सर्वांगीण विकास हो, सभी का विकास हो। दूसरा, केंद्रीय नियोजन सत्ता द्वारा संपन्न। आर्थिक नियोजन की समस्त क्रिया विधि एक केंद्रीय नियोजन सत्ता द्वारा संपन्न की जाती है, अर्थात एक मैनेजमेंट होता है और केंद्रीय नियोजन सत्ता ही उसको चलाती है। तीसरा, निश्चित उद्देश्य के साथ समन्वय। केंद्रीय नियोजन सत्ता द्वारा देश में उपलब्ध समस्त साधनों का निरीक्षण, सर्वेक्षण तथा संगठन करके पूर्व निश्चित उद्देश्यों के साथ समन्वय किया जाता है। यानी केंद्रीय सत्ता के द्वारा या केंद्रीय नियोजन सत्ता जो हमारी होती है, जो प्लानिंग कमीशन होता है, उसके अकॉर्डिंग ही वो सारा डेवलपमेंट किया जाता है। चौथा, साधनों का विवेकपूर्ण वितरण। अधिकतम सामाजिक लाभ को प्राप्त करने के उद्देश्य से साधनों का वितरण विवेकपूर्ण ढंग से तथा प्राथमिकताओं के आधार पर किया जाता है। अब इसके जो उद्देश्य हैं वो क्या हैं, यानी आर्थिक नियोजन का उद्देश्य क्या होता है। भारत में आर्थिक नियोजन की तकनीक को एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से अपनाया गया है। ध्यान रहे, देश उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ, 26 जनवरी 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा संविधान लागू हुआ और 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को हमारा योजना आयोग बना और पहली पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुई, जो पाँच वर्ष के लिए होती हैं पंचवर्षीय योजनाएँ। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई, 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुई। अब तक 11 पंचवर्षीय योजनाएँ पूरी हो चुकी हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 और 17 कार्यशील है। तो देखिए, चूँकि ये जो टॉपिक हैं ये सब पहले हैं और अब इसमें थोड़ा सा बदलाव आ गया है और यहाँ पर अब नेक्स्ट तेरहवीं पंचवर्षीय योजना भी चल रही है। भारत में आर्थिक नियोजन के प्रमुख उद्देश्य अग्रलिखित हैं। नंबर एक, राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि। जन सामान्य के जीवन स्तर को ऊंचा उठाने की दृष्टि से आर्थिक नियोजन का प्रमुख उद्देश्य राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में तीव्र वृद्धि करना रहा है। दूसरा, रोजगार में वृद्धि हो। भारत में आर्थिक नियोजन का दूसरा उद्देश्य रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना है। अतः कृषि, उद्योग, सेवाओं आदि का विस्तार किया गया है। तीसरा, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। योजनाओं में प्रारंभ से ही आत्मनिर्भरता प्राप्त करने की बात कही गई है। तृतीय योजना में इस पर विशेष जोर दिया गया। पांचवी व छठी योजनाओं में तो विदेशी सहायता पर निर्भरता को न्यूनतम करने की बात कही गई थी। आठवीं योजना इसी दिशा में एक कदम है।
चौथा, कल्याणकारी राज्य की स्थापना। भारतीय नियोजन का एक उद्देश्य देश में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। आय एवं संपत्ति में वितरण की असमानता को दूर करने की बात प्रत्येक योजना में की गई। पांचवी योजना का मुख्य उद्देश्य गरीबी दूर करना ही था। इसके लिए न्यूनतम आवश्यकताओं की व्यवस्था पर भी ज़ोर दिया गया था। पांचवा, सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार। भारत में आर्थिक नियोजन का एक उद्देश्य सार्वजनिक क्षेत्र का विस्तार करना रहा है, ताकि उन उद्योगों की स्थापना की जा सके जिनमें उद्योगपति पूंजी विनियोग करने में असमर्थ रहते हैं। छठा, समाजवादी समाज की स्थापना। इन योजनाओं में समाजवादी समाज की स्थापना पर विशेष ज़ोर दिया गया। इसके लिए आम जनता को सामाजिक न्याय दिलाने तथा आर्थिक जो असमानता लोगों के बीच में है, उसको दूर करने का प्रयास किया गया। और भी बहुत सारे उद्देश्य जो हैं, वो हैं जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, पिछड़े क्षेत्रों का विकास, उद्योग एवं सेवाओं का विस्तार, खाद्यान्न एवं औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि। अब देखिए, भारत में आर्थिक नियोजन की बहुत सारी अचीवमेंट्स हैं, बहुत सारी उपलब्धियाँ हैं। जब से पंचवर्षीय योजना बनी उनके तहत जो देश का विकास हुआ है तो उस क्षेत्र में वास्तव में बहुत ही सराहनीय कार्य हुए हैं। तो वो क्या क्या हैं? नंबर एक, विकास। योजना क्या क्या हुआ है? योजना विकास की दर बढ़ी है। दसवीं योजना में विकास दर का निर्धारित लक्ष्य आठ प्रतिशत था। राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में निरंतर वृद्धि हुई है। योजना काल में कृषि उत्पादन में तीव्र गति से वृद्धि हुई है। योजना काल में औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि हुई है। उत्पादन में विविधता आई है। विविधता यानी अनेक रूपों में अब उत्पादन किया जाने लगा तथा भारी एवं आधारभूत उद्योगों की स्थापना हुई है। कहा 1947 में जब देश आज़ाद हुआ था, हम विदेशों पर निर्भर थे कुछ चीज़ों के लिए, लेकिन आज हम उन्हीं चीज़ों को बाहर भेज रहे हैं। आधारित संरचना का निर्माण हुआ है, रेलवे व सड़कों का विस्तार हुआ है, जहाज़ रानी की क्षमता बढ़ी है, हवाई परिवहन बंदरगाहों की स्थिति एवं आंतरिक जलमार्ग का विकास हुआ है। इसके अलावा शिक्षा एवं स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार हुआ है, विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। आधुनिकीकरण दूसरा पॉइंट है। भूमि सुधार कार्यक्रमों का विस्तार किया गया है। उर्वरक जिन्हें खाद कहते हैं, वह उन्नत बीजों का प्रयोग बढ़ा है। पहले एक बीघा ज़मीन में बहुत कम पैदावार होती थी, आज तीन गुनी पैदावार हो रही है पहले की अपेक्षा। और आज किसान इतना शिक्षित हो गया है, इतना उसका ज्ञान वर्धन हो गया है कि वो एक एक साल में अपने उस ही खेत में एक फ़सल के बजाय दो दो फ़सल ले लेता है तथा आधुनिक कृषि यंत्रों एवं उपकरणों के प्रयोग को प्रोत्साहन मिला है। सिंचाई व्यवस्था, विपणन व्यवस्था, विपणन का मतलब बेचना, अर्थात अपनी चीज़ को बाहर ले जाकर बेचना। पहले किसान इतना शिक्षित नहीं था, अर्थात खेत में से ही बड़े बड़े जो ब्रोकर होते थे, दलाल होते थे, महाजन होते थे, वो वहीं से कम रेट पर उनका माल खरीद लेते थे और शहरों में ले जाकर उसको अधिक रेट पर बेचते थे। लेकिन आज किसान के पास सारे साधन हैं, आवागमन के साधन हैं, इसलिए वो अपना सामान जो भी उसकी फ़सल होती है उसको ले जाकर अन्यत्र जहाँ भी उसे अच्छा उसका मूल्य मिलता है वहाँ बेच सकता है। आधारभूत एवं पूंजीगत उद्योगों की भी स्थापना हुई है। उसके बाद आत्मनिर्भरता, योजना काल में हमारा देश आत्मनिर्भरता की ओर अग्रसर हुआ है। आयात, आयात मैंने मंगाना, प्रतिस्थापन की नीति अपनाई गई है। भारी मशीनें व विद्युत उपकरण देश में ही तैयार किए जाने लगे हैं तथा खाद्यान्नों का उत्पादन तेज़ी से बढ़ा है। सामाजिक न्याय, देश में आर्थिक एवं सामाजिक समानता लाने के लिए विभिन्न प्रेरणात्मक एवं संवैधानिक उपाय किए गए हैं, लेकिन थोड़ी सी असफलताएँ भी हैं। कहीं कहीं पर आर्थिक नियोजन अगर कहीं थोड़ा सा कामयाब नहीं है या कहीं कुछ विकास किसी भी देश के किसी भी विशेष क्षेत्र में कम हुआ है तो उसके भी कुछ रीज़न रहे हैं। वो क्या है? नंबर एक, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि की गति अपेक्षाकृत धीमी रही है। यानी जैसा हम सोचते थे, जैसे कि विदेशों में प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा है, प्रति व्यक्ति आय के आधार पर यह आकलन होता है कि कौन सा देश या कोई अमुक देश कितना प्रगतिशील है या उसमें जीडीपी रेट क्या है। तो हमारे यहाँ आज भी प्रति व्यक्ति आय कम है। जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के कारण बेरोजगारी में वृद्धि हुई है। हम जनसंख्या को कंट्रोल नहीं कर पाए और इसीलिए बेरोजगारी बढ़ती जा रही है। सीमित साधनों के कारण विशाल परियोजनाएँ समय पर पूरी नहीं हो सकी हैं। आर्थिक असमानताएँ बढ़ी हैं। इन सीमित साधनों का मतलब हमारे पास पैसा कम है, इसलिए हम जो हमारे उद्देश्य थे उनको पूरा ज़्यादा नहीं कर पाए। मूल्यों में बेहताशा वृद्धि हुई है, अर्थात खास रूप तौर से जो खाद्यान्न है उनके मूल्य बढ़ते जा रहे हैं। नीति संबंधी ढांचे का अभाव रहा है तथा नियंत्रण और नियमन परस्पर असंबद्ध रहे हैं। छठा, आंतरिक वित्तीय संसाधनों की कमी के कारण आंतरिक एवं बाह्य ऋणों के भार में, यानी जो ऋण है हमें लेने पड़े हैं, उनका जो हम इंटरेस्ट दे रहे हैं उसमें भी बहुत वृद्धि हुई है। लेकिन फिर भी यदि एनालिसिस किया जाए, निष्कर्ष निकाला जाए तो निश्चित रूप से ये प्लानिंग कमीशन ही है, ये आर्थिक नियोजन ही है जिसके आधार पर हमारे देश का उत्तरोत्तर विकास हुआ है और होता जा रहा है। उपयुक्त कमियों के बावजूद योजनाओं की उपलब्धियों को नकारा नहीं जा सकता। आर्थिक नियोजन की जो उपलब्धियाँ हैं उनको हम नकार नहीं सकते। वास्तव में आर्थिक नियोजन के फलस्वरूप ही हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है उसको गति मिली है, अर्थात हमारा निरंतर विकास हो रहा है और हम एक विकासशील अर्थव्यवस्था को एक विकसित अर्थव्यवस्था की ओर ले जा रहे हैं। तो देखिए, आपको ये समझ आ गया होगा कि आर्थिक नियोजन क्या होता है, आर्थिक नियोजन की विशेषताएँ, उसके उद्देश्य और हमारे भारतवर्ष में अचीवमेंट्स क्या हैं, उपलब्धियाँ क्या हैं आर्थिक नियोजन की। यदि कहीं पर कोई खामी रही हैं तो असफलताएँ थोड़ी सी क्या हैं और निष्कर्ष क्या है। इसी के साथ ये टॉपिक समाप्त होता है। Thank you.